नमस्कार दोस्तों, हमारे इस astrology एंड palmistry चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शनि पर्वत और इसके रिलेटेड शेयर मार्केट में ऐसे कौन से सेक्टर है जहां पे आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। अगर शनि पर्वत आपका अच्छा हो, उभरा हुआ शनि पर्वत, शनि की उंगली अच्छी हो, कहीं टेढ़ी मेढ़ी नहीं हो, इधर उधर उनका झुकाव नहीं हो, तो ऐसे कंडीशन में आपको किन सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जिसकी वजह से आपको अच्छा प्रॉफिट मिले, शेयर को अच्छे रिटर्न्स मिले। तो सबसे पहले बात करेंगे कि कुछ अच्छे साइन के बारे में जो अगर आपके हाथों में हो तो आपको कौन से सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। सबसे पहले हम देखेंगे कि त्रिकोण अगर आपके शनि पर्वत पर मौजूद हो तो ऐसे व्यक्तियों में चमड़े रिलेटेड सेक्टर, चमड़े रिलेटेड इंडस्ट्री जो होती है, लेदर इंडस्ट्री, वैसी इंडस्ट्री में अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो बहुत सारा धन आप अर्जन करोगे। जैसे कि बाटा जैसी कंपनी हो गई, जैसे वो लेदर से शूज़ बनाती है, फुटवेयर बनाती है, तो ऐसी कंपनीज में आपको प्रॉफिट बहुत ज़्यादा मिलेगा, ये आपके लिए लकी होगा। उसके साथ ही अगर आपके यहाँ पे त्रिकोण हो तो ऐसे व्यक्तियों ने metal related industry, steel industry, लोहे की जो कंपनियां हैं वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने से भी आपको बहुत ज़्यादा धन लाभ होगा। उसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे अगर स्क्वायर का निशान बन रहा हो, आपके शनि पर्वत पर स्क्वायर का निशान बन रहा हो, तो ऐसे व्यक्तियों ने ऑयल रिलेटेड सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करने के बाद इनको अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। जैसे खाने का तेल हो गया, उसके साथ साथ पेट्रोल, डीजल, इन सेक्टर में ऐसे व्यक्तियों को प्रॉफिट मिलने के चांसेस है। उसके साथ ही mechanical sector, mechanical engineering sector जो होते हैं वहाँ पे भी अगर ऐसे व्यक्तियों ने इन्वेस्टमेंट किया तो वो भी प्रॉफिटेबल आपके लिए रहेगा। उसके बाद थर्ड साइन है, अगर यहाँ पे त्रिशूल का निशान बन रहा हो तो ऐसे व्यक्तियों ने गैस रिलेटेड जो भी इंडस्ट्री है, ओएनजीसी हो गया, ऐसी कोई भी इंडस्ट्रीज़ है जो गैस बनाती है या फिर गैस का डिस्ट्रीब्यूशन करती है, उन इंडस्ट्री में अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपके लिए प्रॉफिटेबल रहेगा। उसके साथ साथ कंस्ट्रक्शन सेक्टर में भी इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए प्रॉफिटेबल है। ये हो गए कोई शुभ चिन्ह। उसके साथ साथ अगर शनि पर्वत पर खड़ी रेखाएं होगी तो ये भी एक शुभ चिन्ह माना गया है हमारे शास्त्रों के अनुसार, और ये भी उतना ही फल देगी जितना त्रिकोण, चौकोन या फिर त्रिशूल का निशान आपके शनि पर्वत पर मौजूद हो तो। दोस्तों, हमारा वीडियो अगर आपको पसंद है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।